Hello friends, welcome to our channel future engineers आज हम बात करने जा रहे हैं ESA Engineering Colleges की जिनकी फीज काफी कम है तो आईए बात करते हैं ESA Top 10 Engineering Colleges की सो गैस सबसे पहले नंबर पर जो कोले जाता है वो हैं करकत्ता उनिवर्सिटी तो गैस ये कोलेज काफी पुराना है इसको 1857 में बनाय गया था और ये कोलेज वेस्क बेंगोल काता में है अगर बात करें इसके एडमिशन की तो इसमें आपके एडमिशन W.E.J.E. के ठुरो होता है एक साव के टुशन फीज की बात करें तो इसमें मात्रा आपकी फीज रुफी 6,000 लगेगी और यहां पर प्लेस्मेंट की बात करें तो 11-13 लाथ एडमिशन देखने को मिल जाता है सेकेंड नमबर पर जो कोलेज आता है वो है कल्यानी गोवर्मेंट इंजिनिरिंग कोलेज तो भैज ये कोलेज 1995 में बनाय गया था और कल्यानी वेस्क बेंगोल में है और अगर यहां पर हम फैडमिशन की बात करें तो इसमेडमिशन WPEJ E-K3 होता है और यहां पर हम अगर इसके फीज की बात करें तो इसमें अगर आप I.T. ब्रांच लेते हैं तो 24,000 रुपय आपके फीज लगती है और अगर आप इसमें CAC और EC लेते हैं तो इसमें 12,000 आपकी फीश लगती है और अगर आप इसमें मेकेनिकल और इलेक्टिकल लेते हैं तो मातरी 6,000 रुपय आपकी फीश लगती है एक साल की तो गैस अगर इसके एवरेज पेकेज की बात करें तो इसमें 6-7 लाग रुपीज एवरेज पेकेज़ आपको देखने को मिल जाता है थर नंबर पे जो कोलेज आता है वो है JMI Daily I hope आपने इस कोलेज के बारे में जो सुना होगा तो ये कोलेज 1920 में बना था और ये कोलेज Daily में लोकेटिड है अगर हम इसके एडमिशन प्रोसेस की बात करें तो इसमें एडमिशन जे मेंस के थ्रू होता है और इसके जो फीस इस्ट्रक्चर है वो है 16,150 रुपे और अगर इसके प्लेसमेंट की बात करें तो इसमें 9-11 लाग रुपे एवरेज पेकेज देखने को मिलता है फूर्थ नमबर पर जो कोलेज आता है वो हैं दयालबा कोलेज ये कोलेज 1981 में स्टेबलिस हुआ था और ये कोलेज अलिगर यूपी में लोकिटी डे अगर हम इसके भी एडमिशन प्रोसेस की बात करें फूर्थ नमबर पर अब हमारे पास जो कोलेज आता है वो हैं जादोपूर यूनिवरसिटी ये कोलेज 1955 में स्टेबलिस हुआ था और ये कोलेज कोलकटा वेस बेंगोल में लोकिटी डे अगर हम इसके एडमिशन प्रोसेस की बात करें तो इसमें हमें 12-15 लाग रुपे और इस पेकेस देखने को मिलता है जो कि IIT की लेवल का है तो गैज इस लिस्ट में 6 नमबर पर जो कोलेज आता है वो है AMU अलिगर्ड मुस्लिम यूनिवरसिटी जो कि ये कोलेज 1920 में स्टेबलिस हुआ था और ये कोलेज अलिगर्ड में लोकेटिड है अगर हम इसके एडमिशन प्रोसेस की बात करें तो इसमें हमें एडमिशन AMU ट्रीपल ली के थरो मिलता है अगर इसकी टूशन फी की बात करें तो इसमें 18,340 रूपीस अराउंड फी से और अगर हम इसके एवरेज पेकेज की बात करें तो इसमें 7-8 लाग हमें एवरेज पेकेज देखने को मिल जाता है सेवन नमबर पर जो कोलेज आता है वो है D.U.C.I.C. तो गैस इस कोलेज के बारे में काफे कम लोग जानते है तो गैस ये कोलेज 2011 में स्टेबलिस होा था और ये कोलेज डेली में लोकेटेड है और अगर हम इसके एडमिशन प्रोसेस की बात करें तो इसमें में एडमिशन C.U.E.T. ये थू मिलता है और इसकी जो टुशन फीज है वो 5,000 पर येर है तो गैस बात करते हैं बगले कोलेज की तो इस लिस्ट में एड़ नमबर पे आता है U.I.C.E.T. ये कोलेज 1958 में स्टेबलिस होा था और चंडिगर्ड में ये कोलेज लोकेटेड है अगर हम इसके एडमिशन प्रोसेस की बात करें नेक्स्ट हमारा जो कोलेज आता है वो है J.C. जवलपूर ये कोलेज 1947 में स्टेबलिस हुआ था और जवलपूर MP में लोकेटेड है इस कोलेज में में एडमिशन जे मेंस के काउंसलिंग के थुरू मिलता है और इस कोलेज के जो टुशन फी है वो 22,300 पर येर है और इस कोलेज के जो एडमिशन प्रोसेस की बात करें तो इसमें में एडमिशन W.J.E. की थरू मिलता है और इस कोलेज के जो टुशन फी है वो 1.4 लेक पर एनम है जोगी थोड़ी ज़दा है और इस कोलेज में में एवरेस पेकेज 5-6 लाग रुपेज देखने को मिल जाता है तो गैस अगर आपको यूडियो पसंद आए हो तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें